हेलो फ्रेंड्स, मैं avinashdadwal आज आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ मेटाफर एंड Simile के बारे में। दोस्तों, इसमें हम समझेंगे मेटाफर क्या है, Simile क्या है, इनके बीच के डिफरेंस को भी जानेंगे और कुछ एग्जाम्पल भी लेंगे। दोस्तों, पहले बात करते हैं लिटरेरी टर्म। मैंने लिखा है यहाँ पे literary term, metaphor and Simile. तो लिटरेरी टर्म क्या चीज़ है? लिटरेरी टर्म जो है it refers to the technique and style used by the writers and speaker. किस लिए यूज़ करते हैं वो इस technique को, इस स्टाइल को? जो लेखक हैं और जो वक्ता हैं वो क्यों यूज़ करते हैं? वो यूज़ करते हैं ताकि उनकी जो स्पीच है, उनकी जो राइटिंग है, एक you know masterpiece की तरह काम करे और जो उसको पढ़ रहा है, जो उसको सुन रहा है, उसको पढ़ने में अच्छा लगे और वो जो चीज़ कहना चाहते हैं वो उसे थोड़ा बढ़ा चढ़ा के एक अच्छे तरीके से इम्प्रेसिव वे में एक्सप्रेस कर सकें। अब यहाँ पे बात ये आती है कि वो किस चीज़ को एक्सप्रेस करना चाहता है, किस चीज़ के बारे में बात करता है, करना चाहता है, जिसको वो इम्प्रेसिव वे में दर्शकों को या अपने रीडर्स को दिखाना चाहता है, कोई मैसेज कन्वे करना चाहता है। सो फ्रेंड्स, यहाँ हम ऐसी बहुत सारी technique हैं, लिटरेरी टर्म्स हैं, डिवाइसेस हैं, टेक्निक्स हैं। आज हम दो की बात करेंगे, मेटाफर और Simile की। मेटाफर और Simile क्या है, इनका यूज़ लेखक कब करेगा उसके बारे में समझते हैं। जब राइटर को या speaker को कोई कंपैरिजन करना है between two unlike things, then he use these techniques, these literary terms, these figure of speech, जिन्हें हम मेटाफर और Simile कहते हैं। Means metaphor and simile are used by a writer or a speaker when he wants to make a comparison between two unlike things. दो अलग-अलग चीज़ों को कंपेयर करके कुछ हमें गहरा मीनिंग बताना चाहता है। मेटाफर और Simile का जो बेसिक मीनिंग है, it is a comparison between two unlike things. ये क्लियर हो गया। लेकिन जब मेटाफर और Simile को अलग-अलग दे-, देखेंगे तो मेटाफर में क्या करते हैं, मेटाफर में क्या होता है, डायरेक्ट कंपैरिजन होता है without the use of word like और as. अब डायरेक्ट कंपैरिजन कैसे होता है वो मैं आपको एग्जांपल के साथ समझाता हूँ। आपके विलेज में, स्कूल में या गांव में अगर कोई स्ट्रॉन्ग पर्सन है, जैसे बहुत बलशाली है, तो आप उसे क्या कहेंगे, he is the Khali of our school, he is the undertaker of our class, he is the Dara Singh of our village. तो यहाँ पे हमने लाइक और as का यूज़ नहीं किया है, हमने उसको डायरेक्टली कंपेयर कर दिया है खली से, अंडरटेकर से और Dara Singh से। सो यही डायरेक्ट कंपैरिजन क्या है, मेटाफर है, यूज़ ऑफ मेटाफर। यहाँ पे एक और एग्जांपल लेते हैं हम, बहुत ही कॉमन है, आपने सुन रखा होगा कि कोई किसी को जब कहता है your heart is of stone, तुम्हारा दिल पत्थर का है। अब उसने क्या किया, मेटाफर का यूज़ किया, एक बहुत ही गहरी बात बोल दी है ना, आपके दिल को टच कर गई। मीन्स आपके अंदर इमोशंस नहीं है, फीलिंग्स नहीं है, वो ये कहना चाहता है। तो उसने यहाँ क्या किया, कंपैरिजन किया, किसका, आपके दिल का पत्थर के साथ। तो ये क्या हुआ, एक मेटाफर हुआ, उसने एक बहुत गहरी बात बोल दी और आपको बुरा भी लग गया। सो दोस्तों यही है मेटाफर। और एग्जाम्पल लेते हैं तो बोलते हैं laughter is the best medicine. तो यहाँ पे लाफ्टर को मेडिसिन से कंपेयर कर दिया, डायरेक्टली कंपेयर कर दिया without the use of like and as. ऐसे आप बहुत सारे एग्जाम्पल ले सकते हैं, सिंपल सिंपल एग्जाम्पल ले सकते हैं। Time is money, He is Baahubali of our class. तो इस तरह से आप I hope ये समझ गए होंगे कि मेटाफर क्या है। एक कंपैरिजन है which is direct comparison without the use of like और as. अभी हम बढ़ते हैं Simile की ओर। Simile क्या है? Metaphor का सबसेट है, is a subset of metaphor. Subset इसलिए कहते हैं क्योंकि जो मेटाफर है उसके अंदर जो जो चीज़ें हैं वो सब की सब Simile में भी हैं। In spite of one thing, जब आप कंपैरिजन करते हैं तो Simile में हम यूज़ करते हैं like और as का। जब सेंटेंस में कंपैरिजन करते हुए like और as का यूज़ हो गया तो समझिए वो technique कौन सी है, वो है Simile. आप उसे ईजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप लेते हैं कि he is as strong as mountain, तो पहाड़ की तरह मजबूत है, तो इसमें as का यूज़ हुआ। He ran like a tiger, like का यूज़ हुआ। She is beautiful like a flower, यहाँ भी like का यूज़ हुआ। सो दोस्तों इसे हम Simile कहते हैं। जहाँ पे as और like का यूज़ हो गया, that technique is Simile. और यही डिफरेंस है मेटाफर और Simile के बीच में कि while doing comparison between two unlike things, when we use like और as, that is Simile, और जब डायरेक्ट कंपैरिजन होगा that is metaphor. I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अच्छे से समझ में आया तो please like, share, subscribe, comment भी कीजिए। Thank you very much.